Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे जो कि बीएड का topic है, मुस्लिम कालीन शिक्षा, जिसको Madhyakalin shiksha भी बोला जाता है। तो इसमें सबसे पहले देखा जाता है कि जो मुस्लिम कालीन शिक्षा है या Madhyakalin shiksha वो स्टार्ट कहाँ से होता है, क्योंकि हमें पता है कि जो इस्लाम आक्रमण जब होने लगे थे आठवीं सदी से, तो उसी टाइम से जो इस्लाम धर्म था इंडिया में आया था। जैसे इस्लाम धर्म इंडिया में आया उसी टाइम से जो इस्लाम धर्म की जितने भी मतलब कि शिक्षा पद्धति थी वो भी यहाँ पे क्या होने लगे, उसका भी अधिकार होने लगा। इस्लामिक शिक्षा का आधार धर्म ही था, क्योंकि वो मतलब कि धर्म के आधार पे अपनी शिक्षा का क्या करते थे, मतलब कि अपना जो उनका शिक्षा का वो प्रसार करना चाहते थे। उनका मेन था कि वो इस्लाम धर्म का प्रचार कर सके और इसके लिए उन्होंने अपनी शिक्षा व्यवस्था को भी क्या किया, मजबूत किया। इस्लामिक शिक्षा का आधार जो थे मतलब कि जिन्होंने अपना प्रचार प्रसार किया मुस्लिम कालीन शिक्षा का, उसमें मेन नाम थे आपके मोहम्मद गौरी, कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि आपने हिस्ट्री में बहुत सारे ऐसे जो इस्लाम धर्म के मेन मेन जो हैं इन सब के आपने नाम भी सुने होंगे, इल्तुतमिश, रजिया, अलाउद्दीन खिलजी आदि। इन सबने क्या किया, जहाँ तहाँ पे मतलब कि जैसे जैसे इनके मतलब कि एरिया इनका जो भी मतलब कि साम्राज्य था वहाँ पे उन्होंने मकतब, मदरसे इन सब का क्या किया, निर्माण कराया और शिक्षा को क्या किया, प्रोत्साहन दिया। मुस्लिम सभ्यता संस्कृति के अनुसार दी जाने वाली शिक्षा को ही मुस्लिम शिक्षा कहते हैं। जो जो मतलब मुस्लिम सभ्यता में होता था वही वो लोग क्या करते थे, अपनी शिक्षा में देते थे। इसी को क्या बोला जाता है, मुस्लिम कालीन शिक्षा। अब हम देखते हैं कि मुस्लिम कालीन शिक्षा के क्या-क्या उद्देश्य हैं। सबसे पहला जो उद्देश्य है वो तो वही है कि जो, अ, इनका जो इस्लाम धर्म थे वो अपने धर्म का क्या करना चाह रहे थे, प्रसार करना चाह रहे थे। वो अपने धर्म के प्रचार को सवाब मानते थे, शिक्षा को धर्म प्रचार का साधन माना और उन्हें ये पता चला कि अगर मैं हम शिक्षा को मतलब बढ़ावा देंगे तो हमारे धर्म का भी क्या होगा, प्रचार प्रसार हो सकेगा, ताकि जो सामान्य जनता है मतलब कि जो कि मुस्लिम नहीं भी है वो भी मतलब कि जो शिक्षा के माध्यम से मुस्लिम कानून सिद्धांत है उनके बारे में जान सकें। इसी तरह हम नेक्स्ट देखते हैं कि जो सांसारिक और भौतिक ऐश्वर्य को प्राप्त करने के लिए पढ़ना लिखना बेहद ज़रूरी है। इस्लामी शिक्षा में रुचि रखने के लिए उन्हें उच्च पद, सम्मान तथा अन्य प्रलोभन दिए जाते थे, क्योंकि जो सांसारिक सुख होते हैं वो किससे हमें मिल सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ शिक्षा के माध्यम से ही हमें मिल सकता है। और आगे ये उनमें मतलब कि इस्लाम शिक्षा में बच मतलब कि जो भी इस्लाम शिक्षा को ग्रहण कर रहे हैं उनमें रुचि बने रहे, इसके लिए उन्हें उच्च पद, सम्मान तथा अन्य प्रलोभन दिए जाते हैं। जैसे आजकल भी हम एजुकेशन मेनली जो बच्चे हैं, वैसे तो एजुकेशन का ये एक एम नहीं है, बट मेनली क्या करते हैं हम इसलिए पढ़ते ताकि हमारी जॉब लग जाए। तो उस टाइम पे उन्हें ये लालच दिया जाता था कि उन्हें मतलब कि अच्छा डेजिग्नेशन दिया जाता था, सम्मान दिया जाता था, अगर आप इस्लाम धर्म को अपनाएँगे या फिर मतलब कि, अ, उसको मतलब कि मानेंगे, उसका शिक्षा ग्रहण करेंगे तो आपको उच्च पद दिया जाएगा, सम्मान दिया जाएगा। तो ये था आपका इसके एक उद्देश्य था।
इसका दूसरा जो उद्देश्य था उसमें ये था कि जो इस्लाम धर्म के जो जो अनुयायियों हैं, अर्थात मतलब कि जो जो उसके धर्म को अपनाते हैं या जो जो उनको फॉलो करते हैं, उनको, उनके ज्ञान के प्रकाश का विस्तार करना था। जैसे कि पैगंबर साहब ने बताया था, उन्होंने ज्ञान को क्या बताया, अमृत बताया, और उन्होंने ये अपनी इच्छा व्यक्त की भी कि अगर प्रत्येक बालक अगर ज्ञान मतलब कि ज्ञान अर्जित करेगा, मुस्लाम, मुसलमान बच्चे से ज्ञान अर्जित करने की उन्होंने इच्छा व्यक्त की। उन्होंने ये बोला अगर हर एक बच्चा मतलब कि अगर ज्ञान अर्जित करता है तो मुझे बहुत ही खुशी होगी। नेक्स्ट इसका पॉइंट है उद्देश्य का, इस्लाम धर्म के भारत आगमन का प्रारंभिक कारण तो आर्थिक था। स्टार्टिंग में वो किस रीजन से आए थे, जो इस्लाम धर्म थे वो आर्थिक मतलब पैसों वैसों के उससे आए थे, बट बाद में उन्होंने क्या सोचा कि हमें यहीं पे अपना साम्राज्य को स्थापित करना है, इसलिए वो यहाँ पे अब साम्राज्य को अपने स्थापित करने के लिए उन्होंने क्या किया, शिक्षा का प्रचार और प्रसार भी किया, जो कि राजनीतिक उद्देश्य की पूर्ति हो सकती थी, जो कि शिक्षा के माध्यम से ही पॉसिबल था, इसलिए उन्होंने क्या किया, शिक्षा को भी बढ़ावा देना स्टार्ट कर दिया। नेक्स्ट है Madhyakalin shiksha की क्या क्या विशेषता है। शिक्षा उस टाइम पे मौखिक एवं व्यक्तिगत थी, निःशुल्क थी, मीन्स फ्री थी। नेक्स्ट है शिक्षा राज्य व्यवस्था राज्य के संरक्षण में की जाती थी, जो राज्य था उसके संरक्षण में ही होती थी। आयु वर्ग के अनुरूप थी, आपकी जो एज है उसी के अकॉर्डिंग आपको शिक्षा दी जाती थी। शिक्षण कार्य जो होता था परंपरागत विधियों के आधार पर किया जाता था। शिक्षा का जो माध्यम था अरबी व्यवस्था था, और जो हाई लेवल वाली जो एजुकेशन होती थी उसमें फारसी भाषा का भी प्रयोग होने लगा। नेक्स्ट है शिक्षा व्यवस्था क्या थी वहाँ पे मध्यकालीन शिक्षा में। शिक्षा जो थे मकतब एवं मदरसे स्थान में संपन्न होती थी। ये दोनों इंपॉर्टेंट वर्ड हैं, एक है मकतब, दूसरा है मदरसे। एग्जाम्स में अलग से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि मकतब और मदरसे से आप क्या समझते हैं। तो मकतब क्या होते हैं, जहाँ पे प्राइमरी एजुकेशन दी जाती है उसे मकतब बोला जाता है, और जो मदरसे होते हैं जो प्राइमरी लेवल से थोड़ी हाई एजुकेशन दी जाती है उसको क्या बोला जाता था, मदरसे बोले जाते थे। तो मकतब प्राथमिक शिक्षा के केंद्र थे जहाँ पढ़ना लिखना सिखाया जाता था। मकतब किसी न किसी मस्जिद से संबंध होते हैं, अर्थात जहाँ पे भी मस्जिद होगा उसके पास में एक मकतब मिल, जरूरी मिलता था, जबकि मदरसे जो थे उच्च शिक्षा से संबंधित थे। जो मकतब शब्द एक कुतुब से बना है जिसका अर्थ होता है उसने लिखा। तो मकतब में प्रवेश की आयु चार से पाँच वर्ष के मध्य की होती थी। ऐसे पर्टिकुलर इनकी जो एज होती थी जिसे हम क्या बोलते हैं, बिस्मिल्लाह संस्कार भी बोला जाता है कि चा बच्चा अगर चार वर्ष चार माह चार दिन का होता है तो उसको क्या किया जाता था, उसका बिस्मिल्लाह संस्कार होता था। और उसके बाद से बच्चों को मतलब कि जो वर्ड सिखाया जाता था, कुछ इनके इक्यावन पचपनवा इक्यावन अध्याय है सामने रखकर कुछ आयतों का पाठ किया जाता था। बालक उनको क्या करता था, दोहराता था। यदि वो ठीक से नहीं भी बोल पाता था तो अगर जो भी मतलब कि पढ़ाया गया है उसको वही बोल देता था, वो उसी को क्या माना जाता था, अच्छा माना जाता था कि हाँ बच्चे ने बोल दिया।
मकतबों में दी जाने वाली शिक्षा का पाठ्यक्रम बच्चों के आयु वर्ग के अनुसार था। ये अभी भी आज की एजुकेशन में भी यही है, बच्चे की जो लेवल है मतलब कि जो उसका एज ग्रुप है, उसी के अकॉर्डिंग उसे क्या दी जाती है, एजुकेशन दी जाती है। प्रारंभ में बच्चों को तब लिखना, पढ़ना, गणना करना सिखाया जाता है। स्टार्टिंग में जैसे आजकल भी हम क्या कर रहे हैं, ये तो सिखाते हैं, अगर बच्चा छोटा होता है लिखना, पढ़ना, मतलब जो सब्ट्रैक्शन हो गया, एडिशन हो गया, स्टार्टिंग में बस ये सब सिखाया जाता था। कुरान का अध्ययन करना सिखाया जाता था, क्योंकि मुस्लिम मुस्लिम कालीन शिक्षा की बात की जा रही है, इसलिए कुरान उनकी एक पवित्र पुस्तक होती है, इसलिए उसमें क्या सिखाया जाता था, कुरान का अध्ययन करना सिखाया जाता था। शिक्षा अरबी भाषा में होती थी। तो ये था हमारा Madhyakalin shiksha के बारे में। अगर आपको समझ में आया है तो इसके लिए प्लीज़ हमारे वीडियो देखिएगा और आगे कमेंट्स में बताइएगा आप जो भी जो भी topic चाहते हैं।